हेलो फ्रेंट्स नेक्स्ट धहोरम के तरफ चलते हैं कहना चाह रहा है कि दाइन वर्थ ओफ एनी एलिमेंट इन ए गुरूप इज यूणीक मतलब यह निकलता है दाइन वर्थ ौफ एनी एलिमेंट इन गुरूप जो मेरे पास गुरूप है उसके अंदर उतने भी एलिमेंट है हर एक ऐलिमेंंठ का एक ही इंवर्स होगा सिरुआ फिर बता रहा हूं गुरूप के अगर 10 एलिमेंट है हर एक ऐलिमेंटuben का यानि 10 एलिमेंट का के 10 सि judgments 10 एन वसंगे 11 कहरा है похbly 5 और गर ऐलिमेंट के 10 चास ऐलिमेंट दे रखे हैं अलग-अलग तो उनके पचास ही इनवर्स होंगे ओके यानि सिर्फ एक का एक ही होगा दो नहीं हो सकते यह कहना चाहरा है मैं वहीं बताने की कोशिस कर रहा हूं मैंने का कि सुपोस्ट एड जी को मा इस्टार अगर मेरे पास कोई गुरूब है और अगर गुरूब है तो उसके अंदर कुछ ना कुछ अलिमेंट होंगे खाली तो हो नहीं चकता उसी की बात कर रहा हूं सो देट जी नोड इस उकल टॉ फाई अगर अब group के अंदर कुछ element है तो मैंने उसी को मान लिया suppose that a element group के अंदर है कोई particular element a group के अंदर है अगर a group के अंदर है यह पहले सही है कि यह group है समझने की कोशिश करना यह पहले सही है कि यह group है अगर group है तो group के अंदर कोई ना कोई element होगा और अगर कोई ना कोई element है तो जाहिर सी वाद है group की definition से उसका कोई ना कोई inverse होगा मैंने वही suppose किया कि suppose that मेरे पास जो element A है, A element के मेरे पास कितने inverse हैं? दो inverse है, पहले वाला inverse B है दूसरे वाला inverse C है तो देखने की कोशिश करना समझ नहीं कोशिश करना अगर माल लिया जाए, suppose that मैं कह रहा हूँ कि suppose that D is inverse of A अगर B A का क्या है? inverse है, inverse of A तो मेरे पास inverse की definition होती है, then by definition of inverse by definition of inverse inverse की definition होती है कि एक element को दूसरे element से multiply करने के बाद आपके पास result identity E आना चाहिए और ये जो E है ना ये भी group का element होना चाहिए clear? आगे इक दरब चलते हैं अगे रहा है मैं आगे बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि बटा अगर B जो है A का inverse है तो B into A बराबर identity के होना चाहिए और identity भी group का element होना चाहिए अगे मैं आगे सुपोज कर रहा हूँ कि again suppose that suppose that अब की बार मैंने क्या सुपोज किया कि C is inverse of C is the inverse of A अगर C A का inverse है then by definition of inverse then by the definition of inverse element क्या निकल कर गयागा एक element को दूसरे element के साथ multiply करने से बराबर identity आना चाहिए और यह identity belongs to G हो equation number second अब दोने equation को देखो बटा एक equation आपके पास निकल करके जो आई है वो यह निकल करके आई है A into B बराबर होता है B into A बराबर होता है identity के आप A B मालो या B A मालो कोई फरक नहीं पड़ता मैंने B A लिया है आप B A ले सकते हो B into A बराबर है identity के मतलब निकलता है B का inverse A है A का inverse B है एक equation तो आपके पास यह निकली है दूसरी equation आपके पास कितने निकली है बटा A into C बराबर निकल करके आई है identity के A into C बराबर identity के यानि A C का inverse है C A का inverse है अब right hand side तो दोनो equation की सेम हैना तो मैं कह सकता हूँ by equation 1 and 2 दोनों equation से मेरे पास कितना निकल करके आएगा B into A बराबर होगा A into C के समझने की कोशिश करना इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ A into B बराबर होगा A into C के अगर मैं A से A कट कर दो तो B is equal to कितना निकल करके आएगा C निकल जाएगा ना अब आगे देखता हूँ मैंने क्या सुपोज किया है मैं सुपोज करता हूँ कि A के दो inverse B and C लेकिन जब मैं inverse की definition एपलाई करता हूँ A के दो inverse B and C तो है कोई दिक्ट वाली बत नहीं है लेकिन जब मैं इसके उपर inverse की definition एपलाई करता हूँ तो B और C की value जो है ना वो दोनों सेम निकल करके आती है अरताथ B is equal to C के है B is equal to C का मतलब ये निकलता है के A के दो inverse तो हैं लेकिन दोनों के दोनों जो है ना बराबर है जैसे आप को के 2 का inverse जो है ना suppose that 3 है मोड 5 के case में 3 दूनी 6 मोड 5 जो जो जवाइट लगा 1 निकल कर क्या मोड 5 के case में 2 का inverse कितना है 3 लेकिन 3 का inverse कितना है 2 ये 2 element नहीं हो सकते मैं वही कहने की गोश्च कर रहा हूँ कि मेरे पास ये particular जो एक element A है अगर इसके 2 inverse भी है जैसे ही मैं इसके उपर inverse की definition apply करने के बाद इसको solve करता हूँ last में मेरे पास ये निकल कर गयाता है B बराबर C के है अर्थाथ मैं यहाँ 2 inverse ना ये मैं जो कहने की कोशिस कर रहा हूँ कि इसके inverse 2 B और C हैं लेकिन value दोनों की बराबर निकल चुकी इससे conclusion ये निकलता है के so that A have only one inverse element अब समझने की कोशिश करना मैंने कितने element वाने थे एक element वाने थे inverse कितना निकल कर गया एक निकल कर गया तो इसी तरीके से अगर group के अंदर बहुत सारे element होंगे सबका एक-एक inverse निकलेगा so that मैं क्या कह सकता हूँ inverse of any element एक element का इंदा group is unique यानि एक element का एक ही inverse है मैं दो मानते हुए चला लेकिन controversy होने के बाद आप दोनों बराबर निकल करके आए बराबर होने का मतलब यह है कि चाहे मैं B माल लू या C माल लू दोनों का एक ही मतलब है so that दा इंवर्स element इंदा group is always unique very important theorem है IT जैम के अंदर इसका बहुत जादे यूज़ होता है आपका को डाउट हो? कोई प्रब्लम हो? you can directly ask me